मुदी जी कब तक आखिर कब तक आप खामुश रहेंगे खुले मंच से मुसलमानों को धंकी दी गई मारने और काटने की पूरी दुनिया ने देखा लेकिन इसके बाबजूद भी आप खामोश रहे इसाईयों को उनका त्योहार मनाने से रोका गया उनके त्योहार का क्रिसमस का बाइकॉट किया गया लेकिन फिर भी आप खामोश रहे लेकिन अब बात देश के रास्ट पिता के उपर आ गई है रास्ट पिता को गंदी गंदी गालिया दी जा रही है रास्ट पिता के हत्यारे की जह जह कार हो रही है देश के अंदर लेकिन इसके बावजूद भी अभी भी आप खामोशें आखर कब बोलेंगे आप आज पूरा देश ये आप से सवाल कर रहा है कि आखर कब कब आपके मुसे रास्ते पता को गाली देने वालों के खिलाफ कोई शब्द निकलेगा कब ऐसे देश के गद्दारों के उपर सक्त कारवाई होगी आखर कब महात्मा गांदी बही हैं जिनकी जैनती पर आप सुबा सबसे पहले उटकर उनको श्रदान जली देते हैं जब आप अमेरीका जाते हैं तो वहां के रास्ते पती आपको ये कहकर बलाते हैं कि आप महात्मा गांदी के देश से आए हैं और आप वहां पर जाकर महात्मा गांदी के बहुत तारीफे भी करते हैं आज भारत जो पहचाना जाता है वो आपकी वज़ा से राहुल गांदी की वज़ा से या किसी और नेता की वज़ा से नहीं पहचाना जाता है बलकि गांदी की वज़ा से पहचाना जाता है खुले मंच से उनको क्या क्या नहीं बोला जा रहा है वो शब्द में यहां पर बोल भी नहीं सकता आज पूरा देश आप से सवाल कर रहा है मोदी जी कि आखर कब तक ये लोग ऐसे ही रास्टे पिता को गाली देते रहेंगे वो रास्टे पिता जिनका फोटो अगर नोट पर ना हो तो जिन्दगी गुजानना मुश्किल हो जाएगा हमारे देश की एक बहुत महान हस्ती है हमारे बापुजी और आज सुबा से मैं सोशल मेडिया पर बड़े बड़े देश भक्तों को ढूनने की कोशिश कर रहा हूं कि शायद इनकी तरफ से कोई पोस्ट आ जाए बापुजी के लिए बापुजी को जिन लोगों ने हरामी बोला है उनके लिए उनको गरफतार कराने के लिए चाहे अक्षे कुमार हुए अमिताब बच्चन हुए ब्रेंदर सहबाग हुए गौतम गंभीर हुए संबित पातरा हुए किसी भी देशभक्त की तरफ से अभी तक एक पोस्ट भी नहीं आया है कि जिन लोगों ने अपमान किया है उनको सकत सजा मिलनी चाहिए तो फिर ये फरजी देशभक्ती का ढोग क्यों दिखाया जाता है किसी की तरफ से भी एक भी टूइट नहीं आया है चलो मान लिया कि मुसल्मानों को मारने काटने की नरसाहार करने के बाते कहीं गई ती तब आपने कोई टूइट नहीं किया लेकिन आज तो टूइट करना चाहिए था बड़े बड़े देश भग, रुबी का लियाकत हुई, अंजना अमकश्यप हुई, कोई भी आपको सोशल मीडिया पर इस मैटर पर ट्यूट करते हुए दिखाई नहीं दिया और किसी ने भी, किसी ने भी उस काली चरण को जो बाबा बना बैठा है, उसने जो बापू जी को गाले दिये, उसको लेकर किसी ने नहीं कहा कि इसको जेल के अंदर दालना चाहिए, फिलाल, मेरी एक सला है, ऐसे लोगों से, इन गोट से, भक्तों से, कि अगर तुम्हें इतनी ही नफरत है बापू जी से, तो अपने जेम में गांदी जी का फोटो रखना छोड़ दो, आ मोदी जी अगर आज आप खामोश रहे तो आने वाला वक्त वो होगा ना, कि ये आपके भी सगे नहीं होंगे, आने वाले वक्त में ये लोग मोदी जी का भी विरोत करेंगे, ये देख लेना, क्योंकि जो भाशर दिये गए उसमें ये कहा गया है, जो धर्म संसर सजाए ग लेकिन प्रदान मंतिरी तो ऐसा नहीं कहते है ना, और नहीं ऐसा करते है, तो आने वाले वक्त में प्रदान मंतिरी मोदी जी, ये लोग आपका भी विरोत करेंगे, फिलाल चतीस गड़ के अंदर ये धर्म संसर सजाए गई थी, जैसे के हरे दवार में हुआ था, इसी तर पर कांग्र Confeder की सरकार है, और इसमें सजा पठा कितनी है, एक में तीन महीने की सजा और दी तीन साल की सजा, दीसरी दारा में तीन साल की सजा है, चलिए इसके उपर मुकदमा तो दर्जवा लेकिन अब ये तक इसकी गरफ़तारी नहीं हुई है, दूसरी तरफ नरसे मारन सरजबती क्या क्या बोला है बलतकारी बोला है महत्मा गांदी को पता नहीं कौन कौन जे शब्दों का इस्तिमाल कर रहा है कितने घडिया शब्द लेकिन अफसोस केस के बाफजूद भी ऐसे लोगों की उपर कोई कारवाई हो ही नहीं रही है खबर सुनने में आती है कि do is यार हो गई है यह हो गया वो हो गया लेकिन पकड़े नहीं जाती है लोग हो गया रहा है देश के अंदर यह समझी नहीं आ रहा है रास्ट पिता के बारे में इतनी गंदी संदी बाते बोले जा रही है और लोग सुनने हैं पिरशासन सुनना है हमारी अदालते सुन नहीं है स सारे नेता सुनने हैं पूरी दुनिया महात्मा गांदी की एज़त करती है जरा सोचिए भारत की कितनी नात कटेगी पूरी दुनिया में